हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखने जा रहे हैं क्लास टेंथ का chapter print culture and the modern world. अब बात करें इस चैप्टर के नाम की तो सबसे पहले हम देखते हैं प्रिंट क्या होता है। प्रिंट का मतलब वो सारी चीजें, जैसे कि हम बात करते हैं बुक्स की, मैगजीन्स की, कैलेंडर्स की, हम बात कर सकते हैं पेंटिंग्स की, ये सभी चीजें आती है प्रिंट के अंदर। ऐसे में प्रिंट की शुरुआत कैसे हुई, क्या है हिस्ट्री इस प्रिंट की, वो हम जानते हैं इस पूरे चैप्टर के अंदर। आज हम आप पहुंचे हैं इस चैप्टर के सेकंड पार्ट के अंदर। सेकंड पार्ट मैं कहूं कि मैंने इस चैप्टर को थ्री पार्ट्स के अंदर समझा है, जिसमें से एक पार्ट जो है वो हमें बताता है ईस्ट एशिया के अंदर किस तरीके से प्रिंट जो था वो बनना और फैलना शुरू हुआ था। दूसरा पार्ट जो है इस चैप्टर का, जिसमें हम देखेंगे यूरोप के अंदर कैसे प्रिंट पहुंचा, कैसे वो बढ़ना शुरू हुआ। थर्ड पार्ट हमें बताएगा इंडिया के बारे में। तो हम इस चैप्टर के अंदर थ्री पार्ट देखेंगे, East Asia, Europe and India. East Asia की मैंने बात कर ली तो मैं बार बार इसी की बात वापस करने वाला नहीं हूं। अब मैं बात कर लेता हूं यूरोप की। यूरोप के अंदर कैसे प्रिंट आता है उसकी बात हम करते हैं आज के हमारे इस टॉपिक जिसका नाम है Print Comes to Europe. अब जो प्रिंट है ना वो कहाँ पहुंच चुका है, वो यूरोप पहुंच चुका है। प्रिंट कोई बंदा तो था नहीं, प्रिंट क्या था? प्रिंट मतलब प्रिंट की टेक्नोलॉजीज के बारे में बात की जा रही है। प्रिंट मतलब कि बुक की बात की जा रही है कि आखिर जो ये बुक्स है, इनकी ये जो प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है ये किस तरीके से पहुंच जाती है यूरोप के अंदर, उसकी बात करते हैं। तो चलो देखो, हम ये देखते हैं कि अगर हम एंशिएंट टाइम में जाते हैं, मतलब बहुत सालों पहले की अगर हम बात करते हैं, जब ये इतने सारे सी रूट्स नहीं हुआ करते थे, टेक्नोलॉजीज नहीं हुआ करती थी, तो क्या उस समय क्या ट्रेड नहीं हुआ करता था? ट्रेड हुआ करता था। हम ये देखते हैं कई सारी एशियन कंट्रीज से ग्लोबल ट्रेड होता था। कहां तक के लिए? यूरोप के लिए भी होता था और जो हमारे मिडल ईस्ट कंट्रीज है उनके लिए भी कई सारा ट्रेड होता था। उस समय सी रूट्स जो थे वो लोगों के पास नहीं थे, इसी कारण से सिल्क रूट का यूज किया जाता था। सिल्क रूट क्या थे? पहली बात तो मैं ये कह देता हूं, सिल्क रूट का मतलब था ऐसे रूट्स थे जहां पे प्राइमरली जो सबसे बड़ा जो एक ट्रेड करने का या सबसे बड़ा जो कार्गो रहा होता होगा वो सिल्क का था। सबसे ज्यादा ट्रेड जो है इन रूट्स के ऊपर सिल्क का होता था, इसीलिए हम लोगों ने इसका नाम सिल्क रूट दे दिया। ये जो सिल्क रूट है वो हमें चाइना के अंदर देखने को मिलते थे मेजरली। ये जो सिल्क रूट है वो चाइना से होते हुए अफ्रीका भी जाया करते थे और यूरोप भी जाया करते थे, मिडल ईस्ट तो जाना था ही, बीच में आता है। तो ऐसे में ये सारी जगह पे पहुंचा जाता था सिल्क रूट से। ये इकलौता जरिया था उस टाइम के अंदर पूरे वर्ल्ड को कनेक्ट करने का, क्योंकि उस समय तक सी रूट नहीं थे, हमारे पास शिप्स भी नहीं थे। ओके, तो सभी जो थे वो किससे जुड़ रखे थे? सिल्क रूट से जुड़ रखे थे। कई सारे रूट थे छोटे छोटे, उनसे लोग जो थे वो जुड़ रखे थे। एक ग्लोबल ट्रेड जो है सिल्क रूट के जरिए ही हो रहा था। वो तो टाइम का एवोल्यूशन होता है, बाद में सी रूट्स भी सिल्क रूट के अंदर आ जाते हैं, पर पहले की बात करें तो सिल्क रूट ही हुआ करते थे। सारा ट्रेड जो है सिल्क रूट से ही चला करता था। अब ट्रेड की अगर मैं बात करूं, फोर्थ सेंचुरीज कई सारे जो गुड्स हैं वो चाइना से यूरोप पहुंचा करते थे। चाइना से यूरोप पहुंचा करते थे कई सारे गुड्स। ओके, अब चाइना से यूरोप पहुंच जाते थे कई सारे गुड्स, किसका यूज करके? सिल्क रूट का यूज करके। अब सिल्क रूट के ऊपर किस किस चीजों का ज्यादा ट्रेड होता था? तो सिल्क का होता था और स्पाइसेस का होता था। इंडिया जो था स्पाइसेस के ट्रेड करता था और जो चाइना है वो सिल्क ट्रेड करता था। तो हम देखते हैं कि चाइना टू यूरोप जो है कई सारे गुड्स जैसे कि सिल्क और स्पाइसेस जाया करते होंगे। अब बात आती है तो क्या प्रिंट भी यही रास्ते से पकड़ के गया होगा क्या यूरोप? तो हाँ, हम ये देखते हैं इलेवेंथ सेंचुरी शुरू होती है। इलेवेंथ सेंचुरी के अंदर अब प्रिंट टेक्नोलॉजी जो है वो भी कहाँ पहुंच रही थी? इन सिल्क रूट का यूज करके यूरोप पहुंचने वाली थी। चाइनीज पेपर जो है वो सिल्क रूट का यूज करता है और वो पहुंच जाता है कहाँ? वो पहुंच जाता है यूरोप। अब बात आती है यूरोप के अंदर भी चाइनीज पेपर आने की वजह से अब वहां पर मैन्युस्क्रिप्ट्स का प्रोडक्शन हो सकता था। पहले क्या वहां मैन्युस्क्रिप्ट का प्रोडक्शन नहीं हुआ करता होगा? तो अगर देखा जाए और बुक की आ, समझी जाए तो नहीं हुआ करता होगा। पर जैसे ही चाइनीज पेपर पहुंच जाता है यूरोप के अंदर, तो चाइनीज पेपर पहुंचते ही यूरोप के अंदर भी प्रोडक्शन शुरू हो जाता है मैन्युस्क्रिप्ट्स का। मैन्युस्क्रिप्ट क्या होती है? तो अर्लियर प्रिंट्स को, मतलब जो शुरुआती दौर के जो प्रिंट्स रहे थे, शुरुआती दौर की जो बुक्स रही होगी, उन्हें हम मैन्युस्क्रिप्ट्स के नाम से जानते हैं। अभी के लिए एक मेजर इतना ही समझ लो। देखो ज्यादा अगर लाइक डेफिनेशंस में जाओगे, ज्यादा इसको डीपली समझने की कोशिश करोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, क्योंकि अभी पहली बार पढ़ रहे हो। तो ऐसे में बस इतना याद रखो कि प्रोडक्शन किसका था? मैन्युस्क्रिप्ट। मैन्युस्क्रिप्ट क्या होती होगी? एक बुक होती होगी, बस इतना ही याद रखो और आगे बढ़ जाओ। तो चाइनीज पेपर पहुंचता है यूरोप के अंदर और रूट का यूज करता है, जिस रूट को हम सिल्क रूट के नाम से जानते हैं, और वहां पे भी मैन्युस्क्रिप्ट का प्रोडक्शन जो होता है वो अब शुरू हो जाता है, वो भी अब पॉसिबल होता है। इससे पहले ऐसा कोई प्रोडक्शन वहां पे पॉसिबल नहीं था। अभी मैंने बहुत आसानी से कह दिया कि चाइना से जो हमारा प्रिंट है वो कहाँ गया, चाइना से उठ के हमारा जो ये प्रिंट है वो चला जाता है यूरोप के अंदर। पर बात वो भी तो आती है कि आखिर ये जो चाइनीज, ये जो प्रिंट था वो पहुंचता कैसे है चाइना से यूरोप? मतलब कोई ऐसे ट्रैवलर भी तो रहे होंगे ना जिन्होंने उस रूट का यूज किया होगा और उन्होंने की वजह से ही यह जो हमारा पेज है, जो हमारा पेपर है, वो पहुंच जाता है यूरोप। तो देखो बच्चों, होता कुछ ऐसा है ना कि हर एक चीज को पहुंचाने के लिए हम देखते हैं ट्रैवलर्स। अब ट्रैवलर्स को मैं थोड़ा जरूर समझाऊंगा ताकि आप ये समझ सको ट्रैवलर्स क्यों इंपॉर्टेंट है। तो देखो होता कुछ ऐसा है ना, कि आ, हाँ देखो होता क्या है, जैसे कि मैं यहाँ एक लोकल गुजरात में रहता हूँ, मैं गुजरात से कभी बाहर गया नहीं, तो मेरे जितने भी आइडियाज है, मेरे जितना भी नॉलेज है ना, वो सिर्फ और सिर्फ गुजरात के अंदर ही रहने वाला है, गुजरात से कभी भी वो बाहर नहीं जाने वाला है। पर इन केस मेरा एक फ्रेंड है जो ऑल इंडिया ट्रेवल करता है, ठीक है, मैंने अपने आइडियाज मेरे फ्रेंड को दे दिए, अब मेरा फ्रेंड जो है ऑल इंडिया घूमता है, हर किसी तक वो आइडियाज को वो पहुंचाता है। तो ऐसे में मैंने क्या देखा कि मेरा जाना पॉसिबल नहीं था, पर मेरे फ्रेंड का जाना था, क्योंकि मेरा फ्रेंड जो था वो क्या था, एक ट्रैवलर था। तो ट्रैवलर्स के वजह से ही हम देखते हैं कि जो नॉलेज है, जो आइडियाज है, जो इनोवेशन है, इवन जो डिजीज है, वो एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा करती थी इन एशियन टाइम। क्लियर हो गया? तो एक आइडिया, एक टेक्नोलॉजी, एक तरीका जिसे हम कहते हैं प्रिंट, जिसे हम कहते हैं चाइनीज पेपर, वो भी तो वो जो टेक्नोलॉजी होगी जो ये सब प्रिंट करवा रही होगी, प्रिंट के अंदर ये सब चीजें पॉसिबल रहा, कर रही होगी, तो वो किस वजह से होगी? वो होगी सिर्फ और सिर्फ किसी ट्रैवलर के वजह से। अब ये ट्रैवलर कौन था? तो ये ट्रैवलर था जिसका नाम था मार्को पोलो। अब ये जो मार्को पोलो थे ना, वो एक इटालियन एक्सप्लोरर थे, ठीक है, इटालियन एक्सप्लोरर थे, मतलब इटली के रहने वाले थे। ये आते हैं चाइना। जैसे ही चाइना पहुंचते हैं, चाइना में ये देखते हैं कि यार यहाँ के लोग तो बहुत ही ज्यादा एडवांस है, यहाँ के लोगों के पास तो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग है जिससे ये बहुत इजीली प्रोडक्शन कर पाते हैं, एक ही बार ये प्रिंट करके रख लेते हैं, उसके बाद तो सिर्फ और पेजेस के ऊपर उसको लगाना होता है, इससे बहुत अच्छी बात है। तो अब मार्को पोलो बहुत ही ज्यादा इंप्रेस हो जाते हैं चाइनीज वुड ब्लॉक प्रिंटिंग से। तो ऐसे में मार्को पोलो सोचते हैं कि चाइनीज हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग जो है ना, ये वुड ब्लॉक प्रिंटिंग, ये मैं अपनी कंट्री इटली को लेकर चला जाता हूँ। तो मार्को पोलो जो कि एक इटालियन एक्सप्लोरर थे, चाइना आते हैं, चाइना से वुड ब्लॉक प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी को देखते हैं और देखकर वो सोचते हैं कि हाँ अब मैं क्या करता हूँ, मैं इन बुक्स को ले जाता हूँ कहाँ, चाइना में। तो चाइना से वो ले जाकर वो अपने कंट्री में इटली में पहुंचते हैं। इटालियन प्रोड्यूस, अब इटालियंस जो होते हैं ना, यहाँ पे इंडियन लिख दिया है, इंडियन नहीं इटालियन की बात की जा रही है, ठीक है, इटालियन, कौन से लियन, इटालियन, ठीक है। अब किसी को इटली की स्पेलिंग में भी दिक्कत आ रही होगी, तो बच्चों समझो हम सोशल साइंस पढ़ा रहे हैं, हम ग्रामर नहीं पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो इतना ही काफी होगा। तो इटालियन जो प्रोड्यूसर्स थे ना, वो बुक्स का प्रोडक्शन करना शुरू करते हैं through the wood block printing. क्या समझ में आया कि हाँ, चाइना से टेक्नोलॉजी जो थी वो इटली पहुंच जाती है, उस टेक्नोलॉजी का नाम था wood block printing. Wood block printing का यूज करके अब वहां पे मतलब इटली के अंदर प्रोडक्शन शुरू हो जाता है बुक्स का। तो प्रोडक्शन जो है, इटालियन प्रोड्यूसर्स जो थे वो प्रोडक्शन शुरू करते हैं बुक्स का, और अब जैसे ही प्रोडक्शन शुरू हो जाता है इटली के अंदर, धीरे धीरे ये प्रोडक्शन करने की टेक्निक और प्रोडक्शन या फिर इसके प्रोड्यूसर्स, ये सारी चीजें पूरे यूरोप में फैलना शुरू हो जाती है। होता क्या है, जैसे कि देखो आपके नेबर के अंदर कोई नेबर होगा, वो लाइक सपोज कुछ भी नया कुछ लेकर आ गया होगा, लेट सपोज कार लेकर आ गया, ठीक है, आपके घर पे कार नहीं थी, अब आपको ये लगेगा कि मेरे घर पे भी कार होनी चाहिए, तो आप कोशिश करोगे कि आपके घर के सामने भी एक कार आकर खड़ी हो जाए जो कि आपकी हो। तो आपने क्या देखा, आपके पड़ोसी को देखा। तो ठीक उसी तरीके से इटली के भी जो आसपास की नेबरिंग कंट्रीज थी, उन्होंने सोचा कि यार इटली के पास अगर प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी है तो ये प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी तो हमारे पास भी होनी चाहिए। तो वो कंट्रीज जो हैं वो भी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी अपने कंट्री में लेकर आती है और बुक्स का पब्लिशन शुरू करती है, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करना वो स्टार्ट कर देती है। पर अभी भी हम है ना दो टाइप के लोग यूरोप के अंदर देख रहे थे, ठीक है ना। ऐसा नहीं है कि वुड ब्लॉक प्रिंटिंग आने के वजह से प्रोडक्शन बढ़ता है, बुक्स की जो कॉस्ट होती है वो कम हो जाती है, तो कुछ एक जो एक लाइक होगा ना सभी लोगों के लिए वो फायदेमंद रहा होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं ये कहता हूं कि फायदा ना कहें, हम इसे कहें कि क्लासेस, ओके, क्लासेस ने कैसे समझा इस वुड ब्लॉक प्रिंटिंग को। वुड ब्लॉक प्रिंटिंग आने के कारण जो बुक की कॉस्ट आती थी पहले वो कम हो चुकी थी, ओके। अब बुक्स जो थी ना वो पुअर या फिर जो मिडिल क्लास लोग हैं उन तक पहुंच पाती थी बड़े ही आसानी से, एक्सेसिबल हो चुकी थी बुक्स। पर अब ये देखने को मिल रहा था हमें कि जो हमारे एरिस्टोक्रेट्स थे ना, एरिस्टोक्रेसी को मैं कह सकता हूं अमीर लोग जिनके पास पैसा होगा, जिन लोगों के पास पैसा था, जो एरिस्टोक्रेट्स थे, उनका ये मानना था कि ये जो बुक, ये जो बुक जो कि वुड ब्लॉक प्रिंटिंग से बनती है, जो बहुत ही सस्ती है, सस्ती होने के कारण ये हमारे काम की बिल्कुल भी नहीं है। तो एरिस्टोक्रेसी सोचती है कि जो ये बुक्स इतनी सस्ती है, ये सस्ती बुक्स हमारे काम की है नहीं, हम तो इसे यूज करने वाले है नहीं। हमें क्या करना होगा, हमें है ना सिर्फ और सिर्फ जो पुरानी हैंड प्रिंटेड महंगी बुक्स है ना उसे ही यूज करना होगा ताकि हम हमारी क्लास को मेंटेन कर सके। तो होता कुछ ऐसा ही है, जो एरिस्टोक्रेसी होती है वो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग से बनी हुई बुक्स को परचेज नहीं करती है। परचेज कौन करता है? परचेज सिर्फ जो पुअर लोग होते हैं वो लोग करते हैं, जो मर्चेंट्स होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, सिर्फ वो लोग इस बुक्स को परचेज करते हैं। जबकि एरिस्टोक्रेसी बोलती है कि मुझे तो सिर्फ और सिर्फ हैंड प्रिंटेड बुक से ही मतलब है, क्योंकि वो मेरे क्लास, मेरी जो एक लग्जरी है उसको बताती है। तो हमने देखा कि एरिस्टोक्रेसी जो है वो हैंड, ये जो वुड ब्लॉक, वुड ब्लॉक प्रिंटिंग थी उसे यूज नहीं कर रही थी। Aristocracy only prefer hand printed, hand written books, symbol of luxury. ये उनका सिंबल था लग्जरी का। आगे हम बढ़ते हैं कि जो चीप प्रिंटेड बुक्स थी ना वो तो सिर्फ और सिर्फ मर्चेंट्स और स्टूडेंट्स और जो लोग गरीब लोग थे उन लोगों के लिए ही ये बुक्स हमें देखने को मिलती है। उसके अलावा ये बुक जो थी वो किसी के लिए ही काम की नहीं होती है। पर ये देखो कि एक सोसाइटी के अंदर सिर्फ दस परसेंट ही अमीर लोग, मतलब दस परसेंट ही एरिस्टोक्रेसी हो सकती है, इससे ज्यादा एरिस्टोक्रेसी नहीं होती है। आगे बात करते हैं कि अब जैसे ही वुड ब्लॉक प्रिंटिंग आती है और बुक्स की कॉस्ट कम होने लग जाती है तो हम देखते हैं कि लोगों के अंदर बुक्स की डिमांड भी बहुत ज्यादा बढ़ जाती है।
मतलब जब जो कोई चीज सस्ती होगी ना तो आपके यूज की ना भी हो तो भी आप उसे बाय कर लोगे, ठीक है। अब होता क्या है कि लेट सपोज आप चॉकलेट लेने गए, एक चॉकलेट जो थी वो पहले टेन रुपीज की आती थी, ठीक है, वही चॉकलेट की कॉस्ट कम होके आज वो पांच रुपए की आ रही है। अब आप क्या करोगे ना कि फाइव रुपीज की आ रही है, ठीक है, तो एक काम करो, मेरे पास टेन रुपीज तो है ही, तो आप एक काम करो मुझे दो दे दो, दो चॉकलेट दे दो। तो आपकी ये जो कंज्यूमरिस्ट जो प्रॉपर्टी है ना वो आपकी इनबिल्ट रहती है। इसका फायदा ये होता है कि जो आपके अंदर ये जो एक अंदर से है ना कि भाई हम एक काम करते हैं ज्यादा ले लेते हैं, हम ज्यादा कमाएंगे तो ज्यादा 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 चीजें ले लेंगे, बस यही हो रहा था। अब बुक्स की जो डिमांड है वो भी सोसाइटी में लोगों के द्वारा बढ़ती जा रही थी। ज्यादातर लोग जो है बुक्स पढ़ना चाहते थे, बुक्स को बाय करना चाहते थे। साथ ही हम ये देखते हैं कि बुक्स की डिमांड को बढ़ाने के लिए जो बुक सेलर हुआ करते थे, मतलब जो बुक्स बेचने वाले होते थे, वो भी नए नए मेथड्स का यूज कर रहे थे। क्या देखते हैं हम कि जो लोग डिमांड कर रहे थे बुक्स की, ठीक है, उसकी डिमांड को और ज्यादा बढ़ाने के लिए बुक सेलर कुछ टेक्निक्स का यूज करते थे ताकि ज्यादा से ज्यादा बुक्स की डिमांड को मार्केट के अंदर पैदा किया जा सके। तो बुक्स की डिमांड को लाने के लिए अब ये जो बुक सेलर है वो अपनी बुक्स को हर जगह एक्सपोर्ट करना शुरू हो जाते हैं। अपनी आसपास की जो भी नेबरिंग कंट्रीज होती हैं वहां तक ये बुक्स को पहुंचाते हैं। वो कहते हैं, उनका मानना था कि ज्यादातर जितनी पॉपुलेशन हमारी बुक्स को बाय करेगी हमें प्रॉफिट उतना ही होना है, तो ऐसे में बुक्स का जो है हम एक्सपोर्ट करना शुरू करते हैं। तो हम देखते हैं कि जो बुक सेलर्स होते हैं वो बुक्स का एक्सपोर्ट जो है हर जगह करना शुरू हो जाते हैं, आसपास की कंट्रीज में, थोड़ी दूर दराज की कंट्रीज में, हर एक जगह पे बुक्स को पहुंचाया जाता है ताकि ज्यादा से ज्यादा प्रॉफिट अर्न किया जा सके। कई सारे जो बुक सेलर्स होते हैं वो बुक फेयर्स को भी ऑर्गेनाइज करते हैं। बुक फेयर्स को इसलिए ही ऑर्गेनाइज किया जाता है, आज के टाइम में भी कई सारे बुक फेयर्स हैं जो ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। अगर कभी नहीं गए हो तो समय निकालो, थोड़ा टाइम निकालो, बुक फेयर में होकर आओ। देखो बच्चों, पढ़ना बहुत जरूरी है। अगर आप अपनी आप अब, अभी से ही एक अपनी लाइफ के अंदर थोड़ा एडवांटेज में रहोगे, कैसे रहोगे? जब आप पढ़ लोगे। ये चीज आज आपको समझ में नहीं आएगी, ये चीज आपको समझ में आएगी कब? आज के कुछ सालों बाद में आपको पता पड़ेगा कि वाकई में किसी टाइम में अगर हमने पढ़ लिया ना, वो वेस्ट नहीं हुआ। आपको लगता होगा टाइम वेस्ट करना, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं, पढ़ लो, क्योंकि आज का पढ़ा हुआ कल काम आएगा। ये मैं कह नहीं रहा, ये आप खुद कुछ सालों बाद है ना खुद अपनी लाइफ के अंदर प्रैक्टिकली देखोगे कि पढ़ना जो है ना वो बहुत ही ज्यादा जरूरी है। आज भले ही वो हमें इतना लाइक लगता नहीं है प्रैक्टिकल, पर कुछ सालों बाद ये लगेगा। अगर आप कुछ ज्यादा अच्छा पढ़ते हो, कुछ चीजों के बारे में आपको नॉलेज है ना, तो सोसाइटी में रिस्पेक्ट आपको उस अकॉर्डिंग ही मिलेगी, ठीक है। तो बुक फेयर जो है वो ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं बुक सेलर्स के थ्रू। अब ऐसे ही बुक सेलर्स जो है बुक फेयर करवा लेते हैं, जो बुक्स को इधर उधर बेच देते हैं, बुक्स की डिमांड बढ़ जाती है, पर प्रोडक्शन प्रोडक्शन तो कम था ना, तो हम देखते हैं कि हैंड रिटन मनुस्क्रिप्ट्स का जो प्रोडक्शन था ना वो इतना नहीं हो पाता। अब वो प्रोडक्शन बढ़ाने की जरूरत थी क्योंकि मार्केट में डिमांड बहुत ज्यादा हो रही थी बुक्स की। अब प्रोडक्शन को कैसे बढ़ाया जाए, तो प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए अब है ना एक बुक सेलर जो होगा या फिर एक जो एक बुक सेलर करना चाहता है, जो बुक्स की डिमांड कर रहा है, या फिर जो प्रोड्यूसर्स होंगे, जो भी उसके पब्लिशर्स होंगे, वो क्या करते हैं, कई सारे स्क्राइब्स और कई सारे hand write skilled hand writers को है ना एक साथ बिठाते हैं ताकि ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन जो है वो वहां पे चलाया जा सके। फिर उसके बाद हम एक उसके बाद हम ये देखते हैं कि हर एक बुक सेलर के पास लगभग पचास फिफ्टी स्क्राइब्स हुआ करते थे जो कि बुक्स का प्रोडक्शन करते थे। तो हम आगे देखते हैं, अगले अगले वाली पीपीटी पे चलते हैं। देखो चलो, फिर हम देखते हैं कि जो हैंड स्क्रिप्ट हैंड रिटन जो मनुस्क्रिप्ट थी उनका प्रोडक्शन बढ़ाना जरूरी था। अब प्रोडक्शन बढ़ाना है तो प्रोडक्शन बढ़ाना इतना सेटिस्फाई प्रोसीजर नहीं हुआ करता था। क्यों नहीं हुआ करता था? बुक्स की प्रोडक्शन कब बढ़ेगा? जब ज्यादा से ज्यादा लोग एक ही बुक को कॉपी कर लेंगे, क्योंकि उस समय ऐसी कोई मशीन तो थी नहीं, काम जो था वो हाथों से करना था और एक बुक को पूरा कॉपी करना एक बहुत मुश्किल टास्क हुआ करता था, बहुत ज्यादा महंगा भी हुआ करता था, बहुत ज्यादा लेबोरियस भी हुआ करता था, बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग भी हुआ करता था। टाइम भी लगता था, कॉपिंग करना बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव था, लेबोरियस था, बहुत ज्यादा पैसा भी लगता था। और उससे जो मनुस्क्रिप्ट सामने आती थी ना लोगों के, जो स्टार्टिंग बुक सामने आती थी, वो बहुत ही ज्यादा फ्रेजाइल हुआ करती थी, बहुत नाजुक हुआ करती थी, बहुत संभाल के उसका यूज करना पड़ता था। देखो स्टार्टिंग फेज था, सब कुछ बहुत ही ज्यादा ऑर्डिनरी था, तो ऐसे में हम ये देखते हैं कि है ना बहुत ही ज्यादा जो एक है ना सेंसिटिव, बहुत ही ज्यादा फ्रेजाइल हुआ करती थी मनुस्क्रिप्ट। साथ ही हम ये देखते हैं कि जब हम उन्हें हैंडल करते थे मनुस्क्रिप्ट को तो वो बहुत ही ज्यादा ऑकवर्ड देखने में होती थी। देखो स्टार्टिंग फेज में हर एक चीज ऐसी ऑकवर्ड ही होती है, तो हम ये देखते हैं ऑकवर्ड टू हैंडल मतलब बहुत ही ज्यादा मतलब ऑकवर्ड रहा करती होगी। इसी के कारण उसका जो सर्कुलेशन जो था ना वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड था। क्यों लिमिटेड था? महंगी थी, जो कॉपिंग था वो एक्सपेंसिव था, बहुत ज्यादा लेबोरियस टास्क था, टाइम बहुत लगता था, और साथ ही प्रोडक्शन तो बढ़ाना था, पर प्रोडक्शन बढ़ाना जो है वो अभी तक इतना इजी नहीं था। अब डिमांड थी कि बुक्स का जो प्रोडक्शन है वो बढ़ाया जाए, तो अर्ली फिफ्टीन सेंचुरी की शुरुआत होती है और यूरोप के अंदर आ जाता है वुड ब्लॉक प्रिंटिंग। अब वुड ब्लॉक प्रिंटिंग यूरोप में आ चुका था। पहले हमने देखा उड़ता हुआ मार्को पोलो लेकर आने वाला था, ठीक है, Marco Polo wood block printing को लेकर आए। उससे पहले हम ये तो जान लेते कि आखिर कंडीशन कैसी चल रही थी, क्या जरूरत आती है। प्रोडक्शन की डिमांड बढ़ती है, जैसे ही प्रोडक्शन की डिमांड बढ़ती है हम ये देखते हैं वुड ब्लॉक्स जो है चाइना में, वुड ब्लॉक्स जो है चाइना से यूरोप पहुंच जाते हैं। जैसे ही वो यूरोप के अंदर पहुंचते हैं हम ये देखते हैं कि टेक्सटाइल प्रिंट, टेक्सटाइल मतलब टेक्सटाइल के ऊपर प्रिंट करना शुरू हो जाते हैं लोग, कार्ड्स के ऊपर शुरू हो जाते हैं, रिलीजियस पिक्चर्स बनाने शुरू हो जाते हैं, ब्रीफ टेक्स्ट जो है वो करना लोग शुरू हो जाते हैं। इसके कारण ज्यादा से ज्यादा लोग जो है बुक्स की डिमांड करने लग जाते हैं और वुड ब्लॉक के कारण अब जो प्रोडक्शन था वो भी बढ़ाया जा सकता था।
पर अभी भी जरूरत थी कि एक ऐसा नया रास्ता लेकर आया जाए जिससे ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन भी करवाया जा सके और उसकी जो कॉस्ट है वो भी कम आए। पर इसके लिए अब जरूरत पड़ती है एक नई टेक्नोलॉजी की। और जैसे कि मैं आपको पता ही होगा, जब भी कोई नई टेक्नोलॉजी आती है तो वो लेकर आता है कोई इनोवेटर, कोई इन्वेंशन करने वाला पर्सन। तो एक नई टेक्नोलॉजी की डिमांड बढ़ती है मार्केट के अंदर कि ज्यादा से ज्यादा जो प्रोडक्शन करना है, अब ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करना है, कौन करेगा, कैसे करेगा, तो उसके बारे में हम बात करते हैं। हम ये देखते हैं कि एक प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की जो नीड है ना वो मार्केट में हमें देखने को मिलती है। और ये प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी की जो नीड होती है वो हमें फोर्टीन थर्टीज के अंदर देखने को मिलती है। फोर्टीन थर्टीज के अंदर देखा जाता है कि जोहानन गुटेनबर्ग नाम का एक पर्सन होता है। जोहानन गुटेनबर्ग जो है वो पहली प्रिंटिंग प्रेस को लेकर आता है। यही, इसे ही हम गुटेनबर्ग प्रेस भी कहते हैं। यही था इसका सरनेम ही था, इस सरनेम से ही नाम बनता है गुटेनबर्ग प्रेस। तो अब ये गुटेनबर्ग प्रिंटिंग प्रेस जो है लेकर आने वाले थे जोहानन गुटेनबर्ग, लेकर आते हैं फोर्टीन थर्टीज में। फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस थी इस, और ये रहने वाले थे स्ट्रासबर्ग जर्मनी के, ठीक है। और फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस थी, इसका मतलब था कि ये एक ही टाइम में बहुत ज्यादा प्रोडक्शन कर सकती थी। मशीन्स की जरूरत इसीलिए तो है कि ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन करवाया जा सके। तो बस एक फर्स्ट प्रिंटिंग बुक जो है, वो जो फर्स्ट प्रिंटिंग प्रेस जो है वो कौन लेके आता है, वो लेके आता है जोहानन गुटेनबर्ग। तो गुटेनबर्ग की जो कहानी थी ना, उसमें हमने जाना कि हाँ गुटेनबर्ग जो था वो एक ऐसा पर्सन था जो पहली प्रिंटिंग प्रेस लेकर आता है। अभी के लिए एक है ना करेक्शन मेरे हिसाब से बच गया था, वो करेक्शन मैं आपके करवा देता हूँ, ठीक है। वो ये रहा, यहाँ पे 1925 लिख रखा था, ठीक है, 1925 नहीं 1295, क्या है 1295, ओके, ये यहाँ पे था, ये गलती से एरर आ गया था। तो अभी के लिए इतना ही फ्रेंड्स, हमें आज के लिए यही जानना था कि किस तरीके से यूरोप तक प्रिंट पहुंचता है, और हमने यूरोप तक प्रिंट को पहुंचा दिया है आज की इस स्टोरी के अंदर। अब हम आगे जानेंगे गुटेनबर्ग प्रेस के बारे में, बहुत अच्छा डिस्क्रिप्शन, एक अच्छा वाला वीडियो उसके लिए बनाएंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, वीडियो बहुत अच्छा लगे तो कमेंट करो, और अगर ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस चाहिए तो Scoreshala के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.